Hello everyone, welcome to Manisha's creativity. Video को देखकर आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम वीडियो में क्या बनाने जा रहे हैं। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉप को बनाना सीखेंगे। अगर आपको ये टॉप पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए इस टॉप का पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। पैटर्न बनाने के लिए सबसे पहले मैं अपने शोल्डर लाइन पर अपने शोल्डर का निशान लगा लूँगी, जो मेरा आठ इंच है, और शोल्डर को वन इंच गिराते हुए साढ़े सात इंच पर मैं अपने आर्म होल का निशान लगा लूँगी। और फिर मैं अपनी चेस्ट लाइन और निप्पल लाइन भी ड्रॉ कर लूँगी। अब हम अपने बैक पैटर्न के लिए आर्म होल को गोलाई देंगे और जो हमने आर्म होल का निशान लगाया था उसके हाफ पर एक पौन इंच अंदर रखते हुए हम अपने फ्रंट पार्ट के लिए भी आर्म होल की गोलाई दे लेंगे। और मैंने नेक पर फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट के लिए निशान लगा दिए हैं। मैंने फ्रंट पार्ट की गहराई दो इंच रखी है और बैक पार्ट की गहराई डेढ़ इंच रखी है और शोल्डर पर नेक लाइन मैंने साढ़े तीन इंच पर ड्रॉ की है। अब जो हमारा आर्म होल का मिडिल पॉइंट है वहाँ हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे और उससे आधा इंच पर एक निशान लगाएंगे। इस निशान को हम अप, अपने जो शोल्डर गिराया है उससे तीन इंच एक पॉइंट लगाएंगे और उससे मिला देंगे। अभी वीडियो में मैंने इसे मिलाया नहीं है, मैं इसे बाद में मिलाऊंगी। अब मैं यहाँ पर अपने मेजरमेंट का निशान लगा रही हूँ। आपका जो भी मेजरमेंट है आप उसका निशान लगा लीजिएगा। यहाँ पर हम अपने चेस्ट के मेजरमेंट का निशान लगाएंगे और क्यों क्योंकि हम यहाँ टॉप बना रहे हैं तो हम इसे लूज ही रखेंगे, तो इसमें मैं फिटिंग फिटिंग के लिए निशान नहीं लगाऊंगी। बस जो हमने चेस्ट का मेजरमेंट लिया है उससे वन इंच अंदर अपने वेस्ट का मेजरमेंट लेते हुए और फिर अपने हिप का मेजरमेंट लेते हुए इस इन लाइन को मिला दूंगी।
ये मेज़रमेंट हमारे फ्रंट पार्ट के लिए है। बैक पार्ट के लिए हम जो हम सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे अपनी चेस्ट से हिप के, हिप पर सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। जैसे कि मैं वीडियो में ड्रॉ कर रही हूँ, सेम उसी तरह आप भी कीजिए। अब हम अपने स्लीव की कटिंग करेंगे। स्लीव की कटिंग करने के लिए सबसे पहले सबसे पहले हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे और उस लाइन से नीचे हम एक लाइन और ड्रॉ करेंगे। उस लाइन जो नीचे हम लाइन ड्रॉ करेंगे उसे ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हम उसका मेज़रमेंट पता होना चाहिए कि कितने नीचे हम ये लाइन ड्रॉ करेंगे। इस लाइन को ड्रॉ करने के लिए हम अपने चेस्ट का जो मेज़रमेंट है उसको ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे और जो मेज़रमेंट आएगा उसमें वन इंच जोड़ते हुए ये लाइन ड्रॉ करेंगे। मेरे यहाँ पर साढ़े तीन इंच आ रहा है तो मैं उसमें वन इंच जोड़कर साढ़े चार इंच पर ये लाइन ड्रॉ करी है। अब हम जो ये लाइन ड्रॉ की है उस पर स्लीव के लिए निशान लगाएँगे तो उसे निकालने के लिए भी हम अपनी चेस्ट में सिक्स से डिवाइड करेंगे और जो मेज़रमेंट आएगा उसमें हम 1.5 ऐड करते हुए ये लाइन ड्रॉ करेंगे। चेस्ट 41 है तो मैंने उसे सिक्स से डिवाइड किया तो मेरा 6.8 आया और उसे मैंने 1.5 ऐड किया तो मेरा सवा आठ इंच के लगभग आ रहा है तो मैंने ये सवा आठ इंच की लाइन ड्रॉ की है मिडिल पॉइंट लेते हुए। और अब हम इन लाइन को तीन पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। सबसे पहले हमने इस लाइन का मिडिल पॉइंट लिया और फिर उस मिडिल पॉइंट से भी हमने जो मेन मिडिल पॉइंट है उनके उनके दोनों के बीच में भी मिडिल पॉइंट लिया। और अब हम अपने कर्व लाइन देने के लिए निशान लगाएँगे। ये निशान कैसे लगाते हैं ये मैंने अपने बेसिक स्लीव पैटर्न में अच्छे से बताया हुआ है, आप वहाँ पर ये देख सकते हैं। मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। हम अपने स्लीव का पैटर्न ड्रॉ करने के बाद उसकी कटिंग कर लेंगे। अब हमने जो टॉप का पैटर्न ड्रॉ किया था उसकी भी कटिंग कर लेंगे और उसके फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को अलग अलग कर लेंगे। और फ्रंट पार्ट अलग करने के बाद हम अब उसकी कटिंग कर लेंगे।
हम बैक पैटर्न में कुछ नहीं करेंगे, बस हम फ्रंट पार्ट में उसके गले की गहराई देंगे और आर्म होल की भी गोलाई पर कटिंग करेंगे और इस फ्रंट पार्ट के शोल्डर से तीन इंच नीचे एक निशान और लगाएँगे और उस निशान को हम अपन हमने जो आर्म होल के मिडिल लाइन से नीचे आधे इंच पर निशान लगाया था उससे मिला देंगे। और स्लीव के मिडिल पॉइंट को शोल्डर वाली लाइन से मिलाते हुए और जो हमने तीन इंच पर निशान लगाया था उस निशान को से एक लाइन ड्रॉ करते हुए हम पैटर्न ड्रॉ करेंगे। जैसा कि मैंने वीडियो में दिखाया है, सेम उसी तरह का पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे और इसे एक पेपर पर ट्रेस कर लेंगे। पैटर्न ड्रॉ करने के बाद हम डेढ़ डेढ़ इंच का निशान लगाते हुए इस पैटर्न की कटिंग कर लेंगे और इन पैटर्न इन कटिंग्स को नंबर दे देंगे ताकि हम जब दूसरे पेपर पर इन्हें पेस्ट करेंगे तो हमें सीरियल नंबर याद हो और हमारे पैटर्न को पेस्ट करने में कोई दिक्कत न आए। और अब हम इसको इस, अब दूसरे पेपर पर पेस्ट करेंगे और उसकी कटिंग कर लेंगे। दूसरे पेपर पर पेस्ट करते वक्त हम इन कटिंग में के बीच वन वन इंच का गैप रखेंगे। इस रफल के पैटर्न की कटिंग करने के बाद मैं आपको इस रफल को पैटर्न में जॉइंट करके दिखाती हूँ कि कैसे जॉइंट करेंगे। इस पैटर्न की हम दो कटिंग लेंगे, एक तो सेम इसी पैटर्न के साइज़ की लेंगे और एक दो इंच एक्स्ट्रा कपड़े का मार्जिन रखते हुए कटिंग करेंगे, क्योंकि हम इसमें डबल रफल जॉइंट करेंगे। ये मैंने पैटर्न पर स्लीव और पैटर्न के फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। ये मैं पैटर्न पर रफल जॉइंट करके दिखा रही हूँ और कपड़े पर कटिंग और स्टिचिंग के लिए आप सेकंड पार्ट देखिए।